नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त राजकुमार सोनी और इस वक्त मैं मौजूद हूं जन सरोकार की खबरों से वास्ता रखने वाले Gaon Ke Log प्लेटफॉर्म पर। दोस्तों, पिछला जो हफ्ता रहा है वह जबरदस्त ढंग की राजनीतिक उथल-पुथल का केंद्र रहा है। भारतीय जनता पार्टी जीतकर भी हार गई है और इंडिया गठबंधन हारकर भी जीत गया है। यह सही है कि जैसे तैसे भाजपा और अन्य सहयोगी दल सरकार बनाने की स्थिति में आ खड़े हुए हैं, लेकिन यह स्थिति कितने दिनों तक बेहतर रहेगी या स्थिर रहने वाली है, इस बारे में कुछ भी साफ नहीं है। देश के जो राजनीतिक प्रेक्षक हैं वो मानते हैं कि भाजपा ने जिसे भी अपने साथ रखा है सबसे पहले उसका ही खात्मा किया है, इसलिए आने वाले दिनों में कोई बड़ा उलटफेर देखने को मिल सकता है। देश में यानी मध्यावधि चुनाव भी हो सकता है। बहरहाल टीवी में कई लोगों के बूझे और उतरे हुए चेहरों के बीच कई तरह की खबरें देखने को मिल रही है। खबरों में बताया जा रहा है कि किसी को वित्त मंत्रालय चाहिए तो कोई अमित शाह को दूर रखने के लिए गृह मंत्रालय की मांग कर रहा है, तो कोई स्पीकर यानी लोकसभा का जो अध्यक्ष है वो बनना चाहता है, तो किसी को स्वास्थ्य मंत्रालय चाहिए, किसी को रक्षा मंत्रालय, किसी को विदेश मंत्रालय, तो किसी को रेल मंत्रालय। ये सब टीवी की खबरें हैं। अब किसे कौन सा महकमा मिलेगा इसकी पूरी पिक्चर तो शपथ ग्रहण समारोह के बाद या फिर उसी दिन आ, क्लियर हो सकती है। लेकिन एक बात तो पूरी तरह से साफ हो गई है कि अब सरकार आ, जितने दिन भी चले भाजपा भाजपा ही नहीं बल्कि NDA NDA भी सुनाई देने वाला है। जो पहले मैं मैं होता था अब वह हम हम में बदलता हुआ दिखाई देने वाला है। पोस्टरों में केवल मोदी मोदी का चेहरा दिखाई देता था, अब चंद्रबाबू नायडू और नीतीश कुमार का चेहरा भी नजर आने वाला है। वैसे पटना के एक इलाके में बड़ा सा पोस्टर लग गया है जिसमें लिखा गया है कि टाइगर जिंदा है। पोस्टर में नीतीश कुमार के साथ साथ एक बाघ को दिखाया गया है। इस पोस्टर की ध्वनि यही है कि भाजपा में जो कहते थे कि शेर अकेले ही चलता है, जो लोग शेर आया शेर आया चिल्लाते रहते थे, अब उस शेर को दो लोगों ने पिंजरे में बंद कर दिया है। अब प्रेशर वाले पिंजरे में कैद शेर की दहाड़ कैसी होगी यह आसानी से समझा जा सकता है। इधर लगता तो यही है कि संसद में क्षेत्रीय इलाकों में जो विचरण करने वाले शेर हैं उनकी दहाड़ ज़्यादा सुनाई देने वाली है। और एक बेहतर लोकतंत्र के लिए इससे अच्छी बात क्या हो सकती है कि समूह गान स्पर्धा चल रही हो और बहुत से लोग यानी बहुत से शेर उसमें भाग लें और गाना गाएं। सोशल मीडिया में भाजपा की कमजोर जीत को लेकर तरह-तरह के मीम हाल फिलहाल देखने को मिल रहे हैं, लेकिन उत्तर प्रदेश के एक चौराहे में एक अजीब सा पोस्टर देखा गया। उस पोस्टर में लिखा गया है, घमंड टूटने के लिए बधाई। हालांकि बाद में प्रशासन ने यह पोस्टर उतरवा दिया और कुछ छात्र नेताओं पर जुर्म भी दर्ज कर लिया गया, लेकिन समझा जा रहा है कि यह जो पोस्टर लगाया गया था वह यूपी में जीत का दावा करने वाले भाजपा नेताओं को चिढ़ाने के लिहाज से लगाया गया था। इधर दक्षिण भारत के एक अखबार में प्रकाशित एक रेखा चित्र भी खूब वायरल हो रहा है। चित्र में दो रेलगाड़ियां दिखाई गई है और दोनों रेलगाड़ियों में दो अलग-अलग इंजन दिखाए गए हैं। एक इंजन में चंद्रबाबू नायडू का चेहरा लगा है तो दूसरे में नीतीश कुमार का। नरेंद्र मोदी कहाँ खड़े हैं यह भी देखा जा सकता है। एक्स हैंडल की एक पोस्ट है, उसमें किसी यूजर ने लिखा है कि चंद्रबाबू नायडू और नीतीश कुमार जब चाहें मोदी जी को अग्निवीर बना सकते हैं। सोशल मीडिया में तेजी से फैल रहे एक दूसरे रेखा चित्र को भी गौर से देखिए। इसमें गाड़ी कौन-कौन लोग चला रहे हैं यह भी जान जाएंगे तो पूरी कहानी समझ में आ जाएगी। पोस्टर देखिए। वैसे संसद की पुरानी सी बिल्डिंग में जो सेंट्रल हॉल है उसमें शुक्रवार को जो कुछ भी घटित हुआ वह देखने लायक था। भाजपा और NDA के सदस्यों ने मोदी पर भरोसा तो जताया, लेकिन लोगों ने देखा कि भाजपा के लोग जिस संविधान को बदलने की बात कहते थे उसी संविधान को मोदी ने सिर माथे पर लगाया। आप भी यहाँ वीडियो देखिए और संविधान को बचाने की जो लड़ाई इंडिया गठबंधन ने लड़ी थी, हम मान सकते हैं कि यह उसकी पहली जीत होगी। कम से कम विपक्ष ने संविधान के आगे सिर झुकाने के लिए मजबूर तो कर दिया। नरेंद्र मोदी ने शुक्रवार को पूरे एक घंटे भाषण दिया और उसमें सड़सठ बार NDA शब्द का प्रयोग किया, मात्र छह बार भाजपा को याद किया और अपनी गारंटी यानी मोदी की गारंटी का एक बार भी जिक्र नहीं किया। दोस्तों, इस बीच कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने शेयर बाजार को केंद्र में रखकर एक बड़ा निशाना साधा है। उन्होंने अमित शाह पर सीधे तौर पर आरोप लगाया है कि उनके कहने पर ही लोगों ने चुनाव रिजल्ट आने के पहले जमकर शेयर खरीदे और रिजल्ट वाले दिन गिरावट आ जाने से आम आदमी के जो 30 लाख करोड़ रुपए हैं वह डूब गए। ये सही भी है कि जो लोग शेयर बाजार में पैसा लगाते हैं वे जानते हैं कि उनके साथ एग्जिट पोल के दौरान भी भाजपा की जीत के दावे को लेकर कितना बड़ा धोखा हुआ है। जहां तक कानून और बाजार नियामक सेबी की गाइडलाइन की बात है तो यह बिल्कुल साफ है कि किसी भी व्यक्ति को बाजार और स्टॉक पर सलाह देने से पहले investment adviser certifications exam pass करके खुद को सेबी के साथ बतौर निवेश सलाहकार रजिस्टर करवाना होता है। सेबी से जो पंजीकृत व्यक्ति होता है वही निवेश और स्टॉक को लेकर आम जनता को या कहीं पब्लिक को सलाह दे सकता है कि किस कंपनी पर शेयर लगाना ठीक होगा और किस कंपनी पर नहीं। लेकिन अमित शाह ने ऐसा नहीं किया। अब राहुल गांधी ने इस पूरे मामले में जांच की मांग उठाई है। देखते हैं कि आने वाले दिनों में क्या कुछ घटित होता है। दोस्तों, इस बीच अयोध्या की सीट पर समाजवादी पार्टी के नेता अवधेश प्रसाद की जीत के बाद अयोध्या वासियों को गाली गुफ्तार देने का जो सिलसिला है वो लगातार जारी है। अयोध्या के लोगों को मां बहन की गंदी गंदी गाली देने वाला एक वीडियो सोशल मीडिया में वायरल हुआ था। पुलिस ने इस मामले में दक्ष चौधरी और अन्नू चौधरी को गिरफ्तार कर लिया है। लेकिन अब भी कुछ लोग ऐसे हैं जो सोशल मीडिया में साफ-साफ यह लिख रहे हैं कि जब कभी भी कोई भक्त अयोध्या जाए तो अयोध्या के लोगों से प्रसाद का सामान ना खरीदे, वहाँ की होटलों में खाना ना खाए, वहाँ ठहरे नहीं, ताकि जो अयोध्या वासियों को ये पता चल सके कि उन्होंने कितना बड़ा अपराध कर दिया है। देखा जाए तो एक तरह से अयोध्या वासियों का आर्थिक बहिष्कार करने की सलाह दी जा रही है, सोशल मीडिया में बात कही जा रही है। यह दुर्भाग्य है कि मुसलमानों से कुछ भी मत खरीदो से जो सफर शुरू हुआ था, अब अयोध्या में वह हिंदुओं से भी कुछ मत खरीदो तक आकर पहुंच गया है। कांग्रेस के श्रीनिवास का कहना है कि वो पहले मुसलमानों को गालियां देते थे और अब अयोध्या के राम भक्त हिंदुओं को गालियां दे रहे हैं। अगला नंबर आपका है, क्योंकि वे किसी के बाप के नहीं हैं। दोस्तों, हिंसा तो हिंसा होती है और हर हिंसा निंदनीय होती है, लेकिन क्या निंदा के बावजूद भी लोग बाग हिंसा नहीं करते? हिंसा पर तो वो उतारू रहते ही हैं। अब इस बीच मंडी से जो भारतीय जनता पार्टी की सांसद है कंगना रनौत, उन्हें चंडीगढ़ एयरपोर्ट पर एक महिला सुरक्षा कर्मी ने तमाचा जड़ दिया।
आज चंडीगढ़ एयरपोर्ट पे जो हादसा हुआ, वो सिक्योरिटी चेक के साथ में हुआ। वहाँ पे मैं सिक्योरिटी चेक करके जैसे ही निकली तो दूसरे कैबिन में जो महिला थी, जो सुरक्षा कर्मचारी थी सीआईएसएफ की, उन्होंने मेरे उनके पास या उनको क्रॉस करने का इंतज़ार किया और साइड से आकर जो है मुझे मेरे फेस पे हिट किया और गालियाँ देने लगी। और जब मैंने उनको पूछा कि उन्होंने ऐसा क्यों किया तो उन्होंने कहा कि वो फार्मर्स प्रोटेस्ट को जो है वो सपोर्ट करती हैं।
हालांकि महिला सुरक्षाकर्मी को सस्पेंड कर दिया गया है। बताया जाता है कि जब देश में किसान आंदोलन चल रहा था तब महिला सुरक्षाकर्मी की जो मां है वो भी धरने पर बैठी हुई थी और महिलाओं के आंदोलन में भाग लेने पर कंगना रनौत ने उस वक्त कहा था कि उन्हें सौ सौ रुपए देकर धरने पर बिठाया गया है। अब हिंसा चाहे वो राज्य प्रायोजित हो या किसी भी और ढंग से प्रायोजित हो, जैसा कि मैंने कहा कि वह निंदनीय है, लेकिन चलते चलते आप रेंटिंग गोला का एक मीम वीडियो सुनिए और तय करिए कि कंगना के साथ जो कुछ भी हुआ वह सही है या गलत।
हाँ, मैंने करी दलितों के खिलाफ में बात, ठीक है। हाँ, मैंने करी औरतों के खिलाफ में बात, हाँ ठीक है। अच्छा चलो मैं मानती हूँ कि मैंने रिजर्वेशंस के खिलाफ बोला, चलो मैं ये भी मानती हूँ मैंने मेंस्ट्रुअल लीव्स के खिलाफ बोला, अच्छा चलो ये भी मान लो कि मैंने एक अभिनेत्री को सॉफ्ट पॉर्न आर्टिस्ट बोल दिया, अच्छा चलो ये भी मान लो कि मैंने दीपिका पादुकोण जब मेंटल हेल्थ से स्ट्रगल कर रही थी तो डिप्रेशन का धंधा बनाने वाली बोल दिया था, अच्छा चलो मान लिया कि मैंने स्वरा भास्कर और तापसी पन्नू को बी ग्रेड एक्ट्रेसेस और नीडी आउटसाइडर्स बोल दिया था, हाँ चलो ठीक है, हाँ मैंने मान लिया कि मैंने एक बुजुर्ग महिला को सौ सौ रुपये में बिकने वाली बोल दिया था, हाँ चलो ठीक है, मैं करती हूँ, मैं ऐसी बातें बोलती हूँ, पर वो आप देखिए वो मेरी बोल्डनेस है, वो वो मेरा फेमिनिज्म है और आपको देखना होगा कि मैं कितनी एकदम हिंदू शेरनी हूँ जो मैं ऐसी बातें एकदम बोल जाती हूँ, मतलब एकदम बिना सोचे समझे आपको देखना है। और दूसरी चीज़, आप लोगों को ये नहीं दिख रहा है कि मेरे खिलाफ क्या हो रहा है, आपको ये दिख रहा है कि मैंने औरतों को क्या क्या बोला है, मैं क्या क्या बोलती हूँ, पर मेरे खिलाफ जो जो हो रहा है, ये जो आप प्रोपेगेंडा कर रहे हैं सबके सब मिलके, कोई बात नहीं, देख लेगी आप सबको मणिकर्णिका देवी। जय पद्मश्री दोस्तों।